Market wizard, section 21। नहीं, हम किसी सिस्टम में ट्रेडिंग की लागत का निर्माण करते टाइम एक कठोर अनुमान लगाने का एफर्ट करते हैं। इसके अलावा हम अपने स्वयं के ब्रोकर रखकर अपनी लागत को काफी कम कर देते हैं। जब आप एक प्रमुख पोजीशन पर होते हैं तो किस पॉइंट पर आपको पता चलता है कि आप गलत हैं? यह आपको पोजीशन से हटने के लिए क्या इंडिकेशन देता है? यदि आपको एक या दो वीक के बाद किसी ट्रेडिंग में लॉस होती है तो आप स्पष्ट रूप से गलत हैं। यहाँ तक कि जब आप ब्रेक इवन के आसपास हों, लेकिन काफी टाइम बीत चुका हो, तब भी आप संभवतः गलत हैं। जब आप किसी ट्रेडिंग में उतरते हैं तो क्या आप अपना अधिकतम रिस्क पॉइंट डिफाइन करते हैं? आपके पास हमेशा सबसे खराब केस पॉइंट होनी चाहिए। शीघ्रता से बाहर निकलना ही एकमात्र विकल्प होना चाहिए। क्या आप काफी हद तक स्वयं प्रेरक ट्रेडर हैं या क्या दूसरे ट्रेडर्स ने आपको ऐसे सबक सिखाए जो मीनिंगफुल थे? मैं कहूंगा कि मैं स्वयं प्रेरक ट्रेडर हूं। वास्तव में आश्चर्यजनक बात यह है कि ट्रेडिंग पर कितना कम पब्लिश्ड लिटरेचर है। क्या ऐसी कोई चीज है जिसे आप ट्रेडिंग में रुचि लेने वाले लोगों को सुझा सकते हैं? मुझे लगता है कि एडविन लेफेवर की रेमिनिसेंस ऑफ एक स्टॉक ऑपरेटर इंटरेस्टिंग है, जो ट्रेडिंग के एक्सपीरियंस को बहुत अच्छी तरह से दर्शाती है, लेकिन वह किताब पैंसठ साल पहले लिखी गई थी। क्या कुछ प्रमुख trading strategy है जिनके बारे में आप बिना कोई सीक्रेट उजागर किए बात कर सकते हैं? मार्केट का ट्रेंड में रहना ही वह मुख्य वजह है जो अंततः हमें किसी ट्रेड में ले जाती है। यह बिल्कुल सिंपल विचार है। कंसिस्टेंट रहना और यह सुनिश्चित करना कि आप हर टाइम ऐसा करते हैं, संभवतः ट्रेंड को डिफाइन करने के लिए आपके द्वारा उपयोग की जाने वाली विशेष विशेषताओं से अधिक इंपॉर्टेंट है। ट्रेंडों में एंटर करने के लिए आप चाहे जो भी तरीका अपनाएं, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि यदि कोई प्रमुख ट्रेंड है तो आपका अप्रोच यह सुनिश्चित करना होना चाहिए कि आप उस ट्रेंड में शामिल हों। एक सिंपल सिस्टम का उपयोग करके किसी ट्रेंड को आसानी से डिफाइन किया जा सकता है। क्या कोई विशेष चीज है जिसे आप किसी ट्रेंड को डिफाइन करने के लिए सर्च कर रहे हैं? नहीं, अगर मैं कोई ट्रेंड डेवलप होते देखता हूं तो मुझे पता है कि अंततः मुझे इसमें शामिल होना ही होगा। सवाल यह है कि मैं इसमें पहले आता हूं या बाद में, और यह इस बात पर निर्भर हो सकता है कि मैं समाचारों पर मार्केट की प्रतिक्रिया कैसी देखता हूं। यदि कोई मार्केट उस टाइम ऊपर जाता है जब उसे ऊपर जाना चाहिए तो मैं पहले ही खरीद सकता हूं। यदि यह नीचे जाता है जबकि इसे ऊपर जाना चाहिए तो मैं तब तक इंतजार करूंगा जब तक कि ट्रेंड बेहतर ढंग से डिफाइन न हो जाए। मार्केट के बीच कितना कॉमन बिहेवियर है? क्या बीन्स के पैटर्न्स बॉन्ड के पैटर्न्स के समान है या हर मार्केट्स की अपनी पहचान होती है?
मैं मार्केट का नाम जाने बिना ट्रेडिंग कर सकता था। तो आप जो कह रहे हैं, वह यह है कि विभिन्न मार्केट्स में पैटर्न बहुत समान है। हाँ, हमारे रिसर्च में यदि कोई सिस्टम बॉन्ड और बीन दोनों के लिए काम नहीं करता है तो हमें इसकी परवाह नहीं है। क्या आप कहेंगे कि शेयर मार्केट एक्सेप्शन है? यानी क्या शेयर मार्केट भी अदर मार्केट्स की तरह बिहेव करता है या शेयर मार्केट का अपना बिहेव पैटर्न होता है? मुझे लगता है कि यह शायद अलग है। आप यह क्यों कहेंगे कि यह सच है? खैर, इंडिविजुअल स्टॉक पर मेरे रिसर्च से पता चलता है कि प्राइसेज में उतार चढ़ाव कमोडिटी की तुलना में रैंडम के करीब है। ज़ाहिर तौर पर कमोडिटीज ट्रेंड में है और यकीनन स्टॉक रैंडम है। क्या आपके पास उस घटना के लिए कोई एक्सप्लेनेशन है? मेरा मानना है कि प्रत्येक स्टॉक में इनफ फंडामेंटल इंफॉर्मेशन नहीं है जो उन्हें उनके रैंडम कैरेक्टर से मूव करने के लिए सफिशिएंट ट्रेंड पैदा कर सके, क्योंकि जितने स्टॉक हैं उतने कमोडिटी नहीं है। दूसरे शब्दों में कमोडिटी मार्केट की तरह इंफॉर्मेशन का फ्लो नहीं है। जहाँ इनफ इंफॉर्मेशन नहीं है और इनफ फंडामेंटल भी नहीं है, वहाँ बस कुछ नहीं हो रहा है। कमोडिटी मार्केट में technical information basically price, volume और ओपन इंटरेस्ट तक ही लिमिट होती है। चूँकि स्टॉक इंडेक्स के लिए चूँकि स्टॉक इंडेक्स के लिए बहुत अधिक टेक्निकल इंफॉर्मेशन अवेलेबल है। एडवांस और डिक्लाइन रेशियो, विभिन्न इमोशनल इंडिकेटर्स, स्टॉक के विभिन्न ग्रुप्स के बीच रिलेशन इत्यादि। सामान्य ट्रेंड फॉलोइंग सिस्टम एक बड़े लॉस में शुरू होते हैं क्योंकि वे सफिशिएंट इंफॉर्मेशन का यूज़ नहीं करते हैं। मुझे यकीन नहीं है कि यह डिसएडवांटेज है। मुझे लगता है कि डिसएडवांटेज यह है कि स्टॉक इंडेक्स की prices enough clear cut trend development के लिए रैंडम के बहुत करीब है, क्योंकि इनपुट इंडिविजुअल स्टॉक ज़्यादातर रैंडम है। प्रोग्राम ट्रेडिंग के अगेंस्ट रीसेट अटैक पर आपके क्या विचार हैं? जो लोग शिकायत कर रहे हैं उन्हें खुद पर शर्म आनी चाहिए। क्या आपका मतलब फाइनेंशियल कम्युनिटी के लोगों से है? हाँ, वे जिस चीज़ के बारे में शिकायत कर रहे हैं उनकी इनैनिटी को समझने के लिए उनमें सफिशिएंट सफिस्टिकेशन होना चाहिए। क्या आप प्रोग्राम ट्रेडिंग को गिरते मार्केट के लिए एक सुविधाजनक बलि का बकरा मानते हैं? हाँ जरूर, यह आपके और आपके क्लाइंट्स के लिए घटिया काम करने का एक अच्छा बहाना है। दावा यह है कि प्रोग्राम ट्रेडर उन लोगों की जेब से पैसा निकाल रहे हैं जो शेयर मार्केट में इन्वेस्ट कर रहे हैं। सच से और दूर कुछ भी नहीं हो सकता। प्रोग्राम ट्रेडिंग शेयर मार्केट को थोड़ा इधर उधर कर सकती है, लेकिन किसी ऑर्गेनाइज्ड तरीके से नहीं। यदि प्रोग्राम ट्रेडिंग के कारण प्राइसेस बहुत अधिक या बहुत कम हो जाती है तो उसे वॉल्यूम इन्वेस्टमेंट के लिए बेहतर अपॉर्चुनिटी प्रदान करना चाहिए।
बेशक यह उन लोगों के लिए बुरा है जो दिखावा करते हैं कि वे वैल्यू इन्वेस्टर हैं, लेकिन वास्तव में वे एक ट्रेडर ही हैं। आप हार का क्रम कैसे संभालते हैं? कटौती, यदि यह वास्तव में बुरा है तो रुकें और बाहर निकलें। क्या आपको कभी-कभी कुछ दिनों के लिए मार्केट से दूर जाने की ज़रूरत पड़ती है? आमतौर पर इसमें बस एक या दो दिन लगते हैं, लेकिन आपको कुछ टाइम के लिए रुकने की ज़रूरत होती है। यह लगभग उस घड़े के समान है जो झुकता नहीं है। गेंद फेंकने से पहले उसे कम से कम उस सेकंड के लिए रुकना पड़ता है। मैं यही करने की कोशिश करता हूँ। कम से कम एक विराम लें, यह सिर्फ़ एक दिन के लिए हो सकता है। मार्केट बिहेवियर के बारे में सबसे बड़ी पब्लिक भ्रांति क्या है? ऐसा माना जाता है कि मार्केट्स का सेंस समझ में आता है। Technical Analysis के रिलेशनशिप में भ्रांतियों के बारे में आपका क्या ख्याल है? यह विश्वास कि टेक्निकल फैक्टर बेसिक प्रिंसिपल जितने इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं। क्या ऐसे कोई क्या ऐसे कोई एनालिस्ट हैं जिनके काम का आप सम्मान करते हैं? ऐसे बहुत से हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल ज्विग बहुत अच्छे हैं। क्या आप बाहरी एनालिस्ट के काम को किसी ट्रेडिंग में इनपुट के रूप में मानेंगे? नहीं, जब हमने अपने लोगों को ट्रेडिंग करना सिखाया तो मेरे पास एक हाइपोथेटिकल क्वेश्चन था। मान लीजिए कि मार्केट के बारे में आप जो कुछ भी जानते हैं, वह बाय का संकेत देता है। फिर आप फ्लोर को कॉल करते हैं और वे आपको बताते हैं कि मैं बेच रहा हूँ। क्या आप ए खरीदते हैं, बी कम खरीदते हैं, सी बहुत नहीं करते हैं? यदि वे अंततः यह नहीं समझ पाए कि ए सही था क्योंकि उन्हें अपने मार्केट डिसीज़न स्वयं लेने हैं, तो वे प्रोग्राम में फिट नहीं हुए। आप दूसरे लोगों का पैसा क्यों संभालते हैं? आप अपने आप में बहुत अच्छा कर रहे हैं। खैर, एक बड़ा फ़ायदा है। मैनेज्ड मनी बिना किसी रिस्क के संभावित रिटर्न प्रदान करता है। दस साल से लोग मुझसे पूछ रहे हैं कि क्या मैं सभी रिस्क से थक गया हूँ? क्या मुझे लगता है कि मैं बर्नआउट हो जाऊँगा? क्या मुझे लगता है कि मैं रुकने वाला हूँ? बहुत देर तक मुझे समझ नहीं आया कि वे किस बारे में बात कर रहे थे, लेकिन मुझे यह विश्वास करना होगा कि इस पॉइंट पर मैं आपके रिस्क को कम करने के प्राइस को समझता हूँ। मैं शॉर्ट ट्रेडिंग कर सकता था और इसमें कम Profit और कम रिस्क होता, लेकिन अगर कस्टमर का पैसा आता है तो मैं उसका उपयोग प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ाने के लिए कर सकता हूँ और फिर भी अपना रिस्क कम रख सकता हूँ। यह आपको एक बेहतर डील देता है। मैं जानता हूँ कि यह आपका पसंदीदा विषय नहीं है, लेकिन मुझे आपसे इसके बारे में पूछना है। आपके द्वारा मैनेज्ड कुछ पब्लिक फंड्स का ट्रेडिंग अप्रैल 1988 में बंद हो गया। क्या ऐसा इसलिए है क्योंकि वे automatic 50 percent loss cut off point तक पहुँच गए थे?
दरअसल जब हमने ट्रेडिंग बंद किया तो वे उनचास परसेंट से नीचे थे। ऑटोमेटिक टर्मिनेशन पॉइंट को ट्रिगर करने के बजाय हमने सभी पोजीशंस को लिक्विडेट कर दिया और इन्वेस्टर से कम कट ऑफ़ पॉइंट की अनुमति देने का आग्रह किया। क्या आप इस विशेष एक्सपीरियंस के कारण फ्यूचर में कुछ अलग करेंगे? मैं आपकी तुलना में थोड़ी तेज़ी से कटौती करूँगा, लेकिन ट्रेडिंग अभी भी वही रहेगा। किसी ने मुझसे कहा, आप दावा करते हैं कि मार्केट खराब थे? ठीक है, क्योंकि आप बिल्कुल अगेंस्ट कर सकते थे और बहुत सारा पैसा कमा सकते थे। क्या वे वास्तव में अच्छे नहीं थे? मैंने उससे कहा कि आखिरी चीज़ जो मैं करना चाहता था, वह उन ट्रेडों के अगेंस्ट डायरेक्शन में होना था। लॉन्ग टर्म में यह इनफाइनाइट अमाउंट ऑफ़ मनी खोने का एक तरीका है। अक्टूबर उन्नीस सौ सतासी में इंटरेस्ट रेट मार्केट्स की रिसेशन के परिणाम स्वरूप आपका सबसे बड़ा लॉस हुआ। वहाँ क्या गलत हुआ? उस लॉस का एक बड़ा हिस्सा इस फैक्ट के कारण था कि मार्केट ने हमारी शॉर्ट पोजीशन को कवर करने के लिए हमारे पॉइंट से काफ़ी अंतर कर लिया था। फॉर एग्ज़ाम्पल 20 अक्टूबर को हम आमतौर पर अपनी शॉर्ट यूरो डॉलर पोजीशन से लगभग 40 से 50 अंक ऊपर होते, लेकिन उस दिन मार्केट 240 अंक ऊपर खुला। हमने एक स्किड में 190 अंक उड़ा दिए, जो बिल्कुल अनवाइबल था। यदि मार्केट इतना हद तक आउट ऑफ़ लाइन है तो क्या आप अभी भी तुरंत अपनी पोजीशन से बाहर हो जाते हैं? ज़रूर, अगर आपको ऐसे सिचुएशन में जितनी जल्दी हो सके बाहर निकलने के बारे में कोई संदेह है तो आप वास्तव में बड़ी मुसीबत में हैं। क्या आपको लगता है कि आपको जो भारी लॉस हुआ, वह मार्केट में किसी दबाव के कारण हुआ? यह कहना कठिन है। एकमात्र फैक्टर जिसे मैं निष्पक्ष रूप से पहचान सकता हूँ, वह है अधिक झूठे ब्रेकआउट की ट्रेंड। क्या आपको लगता है कि झूठे ब्रेकआउट का हालिया प्रेवलेंस पिछले पाँच से दस वर्षों के दौरान कंप्यूटराइज्ड ट्रेंड फॉलोइंग ट्रेडिंग में ज़बरदस्त ग्रोथ से संबंधित है? क्या बहुत से लोग एक ही काम कर रहे हैं और एक दूसरे के रास्ते में आ रहे हैं? हाँ, इसमें कोई संदेह नहीं है। एक डिस्टोरेड तरीके से यह फंडामेंटल ट्रेडिंग पर टेक्निकल ट्रेडिंग की अंतिम विजय को रिप्रेजेंट करता है। मैं डिस्टोरेड इसलिए कहता हूँ क्योंकि यह एक ऐसी जीत है जो टेक्निकल ट्रेडिंग को डीवैल्यूज करती है। क्या आपको लगता है कि हम वह दिन देख सकते हैं जब ट्रेंड फॉलोइंग सिस्टम काम नहीं करेगा? एक दिन ऐसा आएगा जब आसानी से खोजी गई और हल्के ढंग से इमेजिन की गई ट्रेंड फॉलोइंग सिस्टम काम नहीं करेंगी। अच्छे सिस्टम डेवलप करना कठिन होता जा रहा है। यह देखते हुए क्या आप पहले जिन तरीकों का उपयोग कर रहे थे, वे अब भी उसी एफिशिएंसी के साथ काम कर सकते हैं?
असल में मेरा मानना है कि यदि आप प्रॉब्लम को सही ढंग से देखते हैं तो आप इस फैक्ट को अपने Profit के लिए काम में ला सकते हैं कि मार्केट में कोई दूसरा ट्रेंड फॉलोवर है। मैं समाधान के बारे में बहुत अधिक स्पष्ट नहीं हो सकता, क्योंकि यदि हम सही हैं तो यह बहुत वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन है। सक्सेसफुल होने के लिए आपको हमेशा बाकी सभी से एक कदम आगे रहना होगा। ऐसा लगता है कि आपने उन्नीस सौ सतासी के अंत में अपनी परफॉर्मेंस प्रॉब्लम शुरू होने से बहुत पहले ही इस प्रॉब्लम पर काम करना शुरू कर दिया था। यह सही है। पिछले दस वर्षों के दौरान ट्रेंड फॉलोइंग अप्रोच का उपयोग करने वाले लोगों का एक वर्चुअल बैंडवैगन इफ़ेक्ट रहा है। हम इस प्रॉब्लम के बारे में काफ़ी टाइम से सोच रहे हैं। किसी प्रॉब्लम को हल करने में आधा काम उसके इमेजिनेशन का सही तरीका ढूंढना है। पूछने के लिए सही क्वेश्चन समझने में हमें वर्षों लग गए। आप आखिरकार उस समाधान पर कब पहुँचे जिसे आपने संतोषजनक समाधान माना था? तो अभी आपने इस बुक के सेक्शन को सुना। अगर आपको मेरा यह प्रयास पसंद आया हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने कम से कम चार दोस्तों के साथ सोशल मीडिया पर शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। Hindi Audiobook dot com. आपका दिन शुभ हो।